तो आज हम बनाने जा रहे हैं डोमिनोज स्टाइल पिज़्ज़ा रेसिपी, जिसे हम आपको बिना ओवन के कढ़ाई में बेक करके दिखाएँगे। तो देर किस बात की, चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
Hello friends, welcome back to Sunita kitchen. तो कैसे हो आप लोग? चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
तो इसे बनाने के लिए हमें चाहिए process cheese, mozzarella cheese, mix herb, chilli flakes, pizza वाला सॉस, स्वीट कॉर्न, शिमला मिर्च, टमाटर और बारीक कटा हुआ पनीर। टमाटर को हम स्लाइस में यहाँ पर काट कर रखे हुए हैं। पिज़्ज़ा बेक करने के लिए हमने ली है बड़ी सी कढ़ाई, उसमें डाला हुआ है नमक और ये बर्तन स्टैंड है रिंग जो हम कढ़ाई के अंदर रखे हैं पिज़्ज़ा को रखने के लिए और फिर से ढांक दिए हैं। और इसे हम कम से कम 10 से 12 मिनट हाई फ्लेम में गरम करेंगे। उसके बाद इसके अंदर पिज़्ज़ा रखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम पिज़्ज़ा की तैयारी करते हैं। पिज़्ज़ा बनाने के लिए हमने रेडीमेड पिज़्ज़ा बेस लिया हुआ है। ये आटा पिज़्ज़ा बेस है। मैदा पिज़्ज़ा बेस से तो आटा पिज़्ज़ा बेस बेस्ट होता ही है। फोक की मदद से हम पिज़्ज़ा बेस में इस तरीके से सब तरफ़ छेद छेद कर लेंगे। पिज़्ज़ा बेस के ऊपर हल्का हल्का हम चम्मच से पानी फैलाएँगे ताकि जब पिज़्ज़ा हमारा बेक होगा तो वो नरम ही रहेगा, हार्ड ना हो जाए करके। अब हम पिज़्ज़ा बेस के ऊपर पिज़्ज़ा सॉस लगाएँगे। ये रेडीमेड पिज़्ज़ा सॉस है। जब हम रेडीमेड पिज़्ज़ा लाते हैं तो उसके किनारे किनारे में कुछ नहीं होने की वजह से सॉस और चीज़ ना होने के वजह से हम उसे नहीं खाते, फेंक देते हैं। तो यहाँ पर हम मेक श्योर करेंगे कि हमारे कॉर्नर में भी सॉस बहुत अच्छे से लगे ताकि हम सब कुछ को एंजॉय करें, कुछ भी ना फेंकें। अब हम मोज़रेला चीज़ को स्प्रिंकल करके लगाएँगे। चीज़ की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। आप जितना ज़्यादा चीज़ लगाएँगे यहाँ पर पिज़्ज़ा उतना ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो हम सब तरफ़ अच्छे से मोज़रेला चीज़ को लगा देते हैं। अब बारी है प्रोसेस चीज़ की। इसको हम पहले से ग्रेट करके रख लिए थे और ऊपर ऊपर इस तरीके से स्प्रिंकल करके डाल रहे हैं। मेक श्योर कि मतलब पिज़्ज़ा जो हम चीज़ डाल रहे हैं इसका कोई भी हिस्सा मतलब बचे ना, खूब अच्छे से भर भर के हम चीज़ डालेंगे जिससे हमारा पिज़्ज़ा बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा।
जो हमने टमाटर को स्लाइस में काट के रखा था, उसको हम पिज़्ज़ा में अच्छे से सेट करेंगे। अब बारी है कलरफुल वेजीज से पिज़्ज़ा को डेकोरेट करने का। ये शिमला मिर्च है, हमने इस तरीके से काट के रखा था और टमाटर के बीच में हम इस तरीके से सारे शिमला मिर्च को सेट करेंगे। आप अपने पसंद का वेजीज यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। हम स्वीट कॉर्न को अच्छे से लगा रहे हैं। सारे कॉर्नर में मतलब मेक श्योर कि स्वीट कॉर्न सब तरफ़ लगे करके। और इसको हम और सुंदर बनाने की भी कोशिश कर रहे हैं। हम जो पनीर को क्यूब्स में एकदम छोटा छोटा काट के रखे थे, हमारे पास पनीर था तो हम पनीर भी डाल रहे हैं ऊपर इस तरीके से। देखिए हमारा पिज़्ज़ा कितना सुंदर लग रहा है। वाओ! हमने पिज़्ज़ा बेस के ऊपर सारे वेजीज को अच्छे से सेट कर लिया है। अब ऊपर से डाल रहे हैं प्रोसेस चीज़। वेजीज के ऊपर सब तरफ़ थोड़ा थोड़ा चीज़ लगना चाहिए। हमको इस तरीके से चीज़ को फैलाकर डालना है। ये प्रोसेस चीज़ ही है जिसे हम घसकर पिज़्ज़ा में और अच्छी तरीके से फैला रहे हैं। अगर चीज़ कम डालेंगे तो पिज़्ज़ा का वो वाला टेस्ट नहीं आएगा तो चीज़ डालने में कंजूसी नहीं करना है, खूब अच्छे से भरकर डालना है। लास्ट में हम स्प्रिंकल करके मिक्स सब डाल रहे हैं, सब तरफ़ अच्छे से। थोड़ा सा चिली फ्लेक्स स्प्रिंकल करके डालेंगे। मेक श्योर कि सब तरफ़ थोड़ा थोड़ा मतलब लग जाए। अगर आपके पास मिक्स हर्ब नहीं है तो पिज़्ज़ा सीजलिंग और ऑरिगेनो से भी आपका काम चल सकता है। हमने बड़ी साइज़ की कढ़ाई में नमक डाल के ढक कर उसको प्री हीट कर लिया था हाई फ्लेम में पंद्रह मिनट। अब ये रिंग के ऊपर हम पिज़्ज़ा बेस को रख देंगे और ऊपर से आराम से धीरे से कवर कर देंगे। पिज़्ज़ा को बेक होते पंद्रह से सत्रह मिनट हो गया है। हमने इसे ढककर हाई फ्लेम में बेक किया है। ये देखिए, ये बहुत ज़्यादा कलरफुल बना हुआ है। बहुत ही टेस्टी, चीज़ी और रेस्टोरेंट स्टाइल पिज़्ज़ा बनकर तैयार हो गया है।
अभी हम आपको कट करके दिखाएँगे कि ये कितना चीज़ी बना हुआ है। ये पिज़्ज़ा को देखकर आपके मुँह में भी पानी आ रहा है ना? क्योंकि ये बहुत ज़्यादा माउथ वाटरिंग बना हुआ है। देखिए, हमने इसे कट करके भी दिखाया है, ये कितना चीज़ी बना हुआ है। तो फ्रेंड्स, पिज़्ज़ा की रेसिपी हमारी होती है डन। फिर से मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। अगर आप लोगों को हमारी वीडियोस अच्छी लगती है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye friends.